नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फॉरेस्ट गार्ड की भर्ती के बारे में। तो दोस्तों इस समय हम हैं, आप देख सकते हैं central selection board of constable की ऑफिशियल वेबसाइट पर, जहां पर दोस्तों आप यहां पर सबसे नंबर वन पे ये देख सकते हैं कि दोस्तों apply online for the post of forest guard for environment forest and climate change department. ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों कांस्टेबल की जो है फॉरेस्ट गार्ड, जिनको हम हिंदी में वन रक्षक भी बोलते हैं, के पदों पर भर्ती निकली हुई है। तो क्या है इस भर्ती में, कैसे आपको भर्ती होना है, क्या आपकी एजुकेशन होगी, आपकी फिजिकल रिक्वायरमेंट क्या होगी, हाइट क्या होगी, चेस्ट क्या होगा, मेल और फीमेल इस भर्ती में दोस्तों आपको बता दें कि दोनों ही इस भर्ती में देख सकते हैं और बाकी चीज़ें हम सब कुछ आपको डिटेल में बताने वाले हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम आपके लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिखा देते हैं। तो इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में ये हमें किसी दूसरी वेबसाइट पे इसकी रीडायरेक्ट कर देगा। उसके बाद में दोस्तों क्या करेंगे, हम यहाँ से एडवर्टाइजमेंट नोटिफिकेशन के लिए डाउनलोड कर लेंगे। ठीक है, इसको हमने कर लिया डाउनलोड। अभी मैं इसको जूम करके आपको बिल्कुल तरीके से बता देता हूँ, लेकिन इसके बारे में बताने से पहले आप देख सकते हैं पहले ऑनलाइन आवेदन पत्र की अंतिम तिथि दोस्तों जो है वो 9 सितंबर 2020 है। ठीक है, उसके बाद में ये पूरा नोटिफिकेशन है, इसमें जो मेन मेन पॉइंट्स हैं वो मैं आपके लिए बाद में पढ़ के बताऊंगा। ठीक है, लेकिन उससे पहले इस भर्ती से संबंधित मैं आपके लिए एक एक चीज़ बिल्कुल अच्छी तरह से समझाने समझा देना चाहता हूं। तो इसके लिए हम चलते हैं दोस्तों सरकारी रिजल्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पे। आप देख सकते हैं इस समय हम हैं सरकारी रिजल्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पे, और अगर हम नीचे स्क्रॉल करके आएंगे तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं Bihar forest guard online form 2020। तो इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में दोस्तों क्या होगा, हमारे सामने इसकी पूरी डिटेल खुलकर सामने आ जाएगी। तो दोस्तों ये पोस्ट 21 जुलाई 2020 को 10:13 AM पे अपडेट हुई है यहाँ पे। ठीक है, उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर हम आपके लिए अभी ले चलते हैं इम्पोर्टेंट डेट्स पे। तो कुछ इम्पोर्टेंट डेट्स इस प्रकार हैं दोस्तों। 21 जुलाई 2020 से आपके जो है वो एप्लीकेशन बिगिन हो चुकी हैं, मतलब ऑनलाइन अप्लाई आप 21 जुलाई 2020 से आपके स्टार्ट हो चुके हैं। तो आज से ही आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। Last date for apply online है दोस्तों 4 सितंबर 2020। ठीक है, उसके बाद में आपकी जो last date for pay exam fee है वो भी 4 सितंबर 2020 है। एग्जाम डेट और Admit Cards आपको जल्दी ही पता चल जाएगा कब आएंगे। और एप्लीकेशन फ़ीस है दोस्तों यहाँ पर जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए चार सौ पचास रुपये और एससी और एसटी के लिए एक सौ बारह रुपये का। ठीक है, उसके बाद में दोस्तों एज लिमिट की बात करें अगर हम, तो एज लिमिट में आपका जो है वो इस प्रकार से कुछ है, मिनिमम 18 साल और मैक्सिमम 23 साल। मतलब 18 साल से 23 साल के बीच में अगर आप हैं तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में आपको जो एस सी एस टी के लिए जो एज में रिलैक्सेशन मिलता है, छूट मिलती है 3 साल और 5 साल की, वो आपके लिए एज पर गवर्नमेंट रूल मिलेगी, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों हम बात कर लेते हैं यहाँ पर पोस्ट की। तो यहाँ पर जो टोटल पोस्ट दी हुई है इस भर्ती में वो है चार सौ चौरासी। तो चार सौ चौरासी की पोस्ट के लिए यहाँ पर दोस्तों भर्ती होनी है। पोस्ट का नाम है फॉरेस्ट गार्ड यानी कि वन रक्षक, और टोटल पोस्ट है आपकी चार सौ चौरासी। एजुकेशन क्वालिफिकेशन होगी आपकी टेन प्लस टू, मतलब आपने इंडिया के किसी भी बोर्ड से अगर इंटरमीडिएट पास किया हुआ है तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। ये कैटेगरी वाइज दोस्तों वैकेंसीज की डिटेल दी हुई है। तो जनरल के लिए एक सौ छियासी हैं, ई डब्ल्यू एस के लिए फोर्टी वन, बी सी के लिए एक सौ पच्चीस, ई बी सी के लिए छियालीस, फीमेल बी सी के लिए सात, एस सी के लिए बहत्तर और एस टी के लिए सात, रिजर्व हैं दोस्तों यहाँ पर नौ और टोटल पोस्ट हो गई चार सौ चौरासी। तो ये होगी आपकी पोस्ट वाइज आपकी जो डिस्ट्रीब्यूशन है पोस्ट का कास्ट वाइज वो हो गया। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर जो सबसे अच्छी चीज़ है जो मैटर करता है बहुत ज़्यादा वो है फिजिकल एलिजिबिलिटी। तो इसमें दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं ये कांस्टेबल की भर्ती है, तो यहाँ पर फिजिकल और पीईटी तो होना अनिवार्य है। तो यहाँ पर दोस्तों जो मेल के लिए हाइट होगी वो कुछ इस प्रकार होगी। मेल कैंडिडेट्स के लिए दोस्तों हाइट होगी यहाँ पर जनरल और ओबीसी के लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर और एससी और एसटी के जो मेल होंगे उनके लिए 160 सेंटीमीटर और जो ईबीसी हैं उनके लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो फीमेल हैं उनके लिए हाइट ली जाएगी उनकी 155 सेंटीमीटर, ठीक है। उसके बाद में चेस्ट की बात करते हैं तो मेल और मेल के लिए दोस्तों जो चेस्ट होगा वो इक्यासी से छियासी सेंटीमीटर होगा जनरल और ओबीसी के लिए। फीमेल के लिए उनासी से चौरासी सेंटीमीटर होगा, फीमेल नहीं सॉरी दोस्तों एस सी एस टी के मेल के लिए, और ई बी सी के लिए इक्यासी से छियासी सेंटीमीटर मेल हो, वो होगा, चेस्ट होना चाहिए। फीमेल के लिए ये नॉट एप्लीकेबल है। और यहाँ पर दोस्तों अभी बात आती है वॉकिंग की। इसमें जो फिजिकल के नाम पे जो होना है वो आपका वॉकिंग होनी है, ठीक है। मतलब आपकी रनिंग वगैरह कुछ नहीं होनी है, केवल आपको वॉक करके दिखाना है। अब वॉक करके दिखाने के लिए आपको क्या करना होगा कि यहाँ पर दोस्तों जो मेल हैं किसी भी कैटेगरी के सही चाहें वो जो मेल कैंडिडेट्स हैं उनके लिए 25 किलोमीटर का वॉकिंग करना होगा, मतलब पैदल चाल, और चार घंटे मिलेंगे उनके लिए, मतलब चार चार घंटे में पच्चीस किलोमीटर पैदल चलना होगा। उसके बाद में वही दोस्तों फीमेल के लिए चौदह किलोमीटर होगा, उनके लिए भी सेम टाइम होगा चार घंटे, ठीक है। तो मतलब आप किसी भी कैटेगरी से हैं, अगर मेल हैं तो आपको 25 किलोमीटर चार घंटे में चलना है, और अगर आप फीमेल हैं किसी भी कैटेगरी से हैं तो आपको 14 किलोमीटर चार घंटे में चलना है। तो ये है दोस्तों इस भर्ती के बारे में आपके लिए मैंने पूरी डिटेल में बताया। अभी हम इसके लिए आपको इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन में जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स दिए हुए हैं वहाँ पर भी मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो यह है दोस्तों आपकी ऑनलाइन आवेदन पत्र प्राप्ति चार सितंबर 2020 अंतिम तिथि होगी इसकी। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर हम बात कर लेते हैं इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है जहाँ से आपके लिए दोस्तों ऑनलाइन आवेदन करना है वो ये होगी W W W dot C B C S B C dot V I H dot N I C dot in. तो अगर आपके लिए ऑनलाइन फॉर्म भरने में कुछ प्रॉब्लम हो तो आप एक दिन का इंतजार करें, कल आपके लिए एक वीडियो मिलेगी जिसमें मैं आपके लिए ऑनलाइन फॉर्म कैसे आवेदन करना है वो पूरा का पूरा बताऊंगा तरीके से, बिल्कुल ठीक है, स्टेप बाय स्टेप। ये दोस्तों वैकेंसीज की डिटेल है जो मैं आपको बता, बता चुका हूँ पहले ही। उसके बाद में यहाँ पे कुल पद चार सौ चौरासी हैं। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों महिलाओं के लिए जो प्रावधान है, एक्स्ट्रा प्रावधान वो दिए गए हैं। इनको आप इस नोटिफिकेशन का लिंक जो है मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से जाकर इसके लिए पढ़ सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों सबसे बड़ी बात क्या है कि ये जो भर्ती है वो ऑल इंडिया के लिए है, मतलब भारतीय नागरिक होना चाहिए, ठीक है। ऑल इंडिया की भर्ती है ये, तो इसमें पूरे इंडिया से कहीं से भी आप फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। ये आपकी शारीरिक मापदंड हो गई जो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। जो आपकी लंबाई हो गई ये चार घंटे में पच्चीस किलोमीटर, ये भी मैं आपको बता चुका हूँ। एक चीज़ यहाँ पर दोस्तों आपको मैंने नहीं बताई थी कि यहाँ पर जो महिला अभ्यर्थी होंगी अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति की, मतलब एस सी एस टी की, उनकी जो हाइट होगी दोस्तों वो 155 सेंटीमीटर ली जाएगी, ठीक है। प्रश्न पत्र के बारे में बता दूं आपके लिए, दो घंटे के प्रश्न पत्र में चार भाग होंगे जिनमें कुल सौ प्रश्न बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे। प्रत्येक सही उत्तर के लिए चार अंक दिए होंगे, ठीक है। लिखित परीक्षा का कुल पूर्णांक चार सौ अंक का होगा। तो यह है दोस्तों भर्ती। इस नोटिफिकेशन की जो लिंक होगी वो मैं आपके लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाकर नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।